सिरल परदेश में मेरा दिल में रिहान को पता चल गया है कि आहाना की आत्मा नैना के अंदर आती है अपने बच्चे के लिए रिहान आज तक इन चीजों में विश्वास नहीं करता था लेकिन आप इन सब बातों को मानने लगया है रिहान ने नोटिस किया है कि नैना के चेंज अवतार और वो बिल्कुल आहाना की तरह ही बिएव करती है रिहान ये बात जानकर शौक्ट हो जाता है रिहान आहाना से बात करने की कोशिश करता है क्योंकि वो आहाना से बहुत प्यार करता था जिया आहाना की आत्मा अपने मडर का सच रिहान को बताएगी और वो साथ ही साथ उसके हर जीत की सारी सचाई भी उसको सामने लाके खड़ा कर देगी वो ये बताएगी कि आहाना का एक्सिजन करवाये गया था जिसकी वज़े से उसकी मौत हुई थी क्या रिहान आहाना की इस बात पर विश्वास करेगा ये जानने के लिए प्लीज सब्सिरल परदेश में मेरा दिल में रिहान को पता चल गया है कि आहाना की आत्मा नैना के अंदर आती है अपने बच्चे के लिए रिहान आज तक इन चीजों में विश्वास नहीं करता था लेकिन अब वो इन सब बातों को मानने लगया है रिहान ने नोटिस किया है कि नैना के चेंज अफतार और वो बिल्कुल अहाना की तरह ही बिएव करती है रिहान ये बात जानकर शौक्ड हो जाता है रिहान अहाना से बात करने की कोशिश करता है क्योंकि वो अहाना से बहुत प्यार करता था और अब रिहान नेना के इस अहाना वाले अफतार को पसंद करने लगया है रिहान अहाना से बात करने की कोशिश करता है और उसको खुश करने की कोशिश करता है लेकिन आहाना की spiritual अब जल्दी रिहान के सामने बहुत बड़ा सच रिविल करने वाली है जी आहाना की आत्मा अपने मडर का सच रिहान को बताएगी और वो साथ ही साथ उसके हर जीत की सारी सचाई भी उसको सामने लाके खड़ा कर देगी वो ये बताएगी कि आहाना का अक्सिडेंट करवाया गया था जिसकी वज़े से उसकी मौत हुई थी क्या रिहान आहाना की इस बात पर विश्वास करेगा ये जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइगा